हेलो गाइस, नमस्कार। target with alok में मैं Raj Kumar एक बार पुनः आपका स्वागत करता हूं। और आज हम खंड शिक्षा अधिकारी अर्थात BEO block education officer के लिए जीव विज्ञान का एक महत्वपूर्ण टॉपिक लाया हूं और आज हम इस टॉपिक पर आपसे संपूर्ण डिस्कस करेंगे। सबसे पहली बात, खंड शिक्षा अधिकारी BEO की परीक्षा लोक सेवा आयोग उत्तर प्रदेश द्वारा आयोजित की जा रही है और इस परीक्षा के लिए जो पैटर्न होगा परीक्षा में क्वेश्चंस बनने का, वह पैटर्न बिल्कुल पीसीएस में आने वाले प्रश्नों के ही समान होगा। तो हमको उसी तरह तैयारी करनी है जिस तरह से पीसीएस में लगातार प्रश्न आते हैं, आरओ एआरओ में प्रश्न आते हैं, हमें उन्हीं प्रश्नों की प्रवृत्ति को ध्यान में रखते हुए वैसे ही तैयारी करनी है। देखने वाली बात है कि समय बहुत कम आप लोगों के पास है। इस कम समय में हमको सही दिशा में सही तैयारी करनी है, टू द पॉइंट पढ़ना है। और यह एक ऐसी वैकेंसी है, एक ऐसा पद है, एक ऐसा प्रतिष्ठित और सम्मानित पद है जो बिना साक्षात्कार के ही आपको अधिकारी बनाएगा। तो बहुत ही शानदार मौका है। हालांकि ये मौका चुनौती के साथ है, तो उस चुनौती को स्वीकार करिए, मेहनत से, लगन से, मन से पढ़ाई करिए, step by step to the point पढ़ाई करिए। और यही एक ऐसा तरीका है जो आपको खंड शिक्षा अधिकारी बनाएगा और आपके खंड शिक्षा अधिकारी बनने के इस टारगेट में target with alok online institute, जो कि alok sir और ravi sir के निर्देशन में संचालित किया जा रहा है, यह दोस्तों आपके हर एक हर एक टारगेट के लिए, हर एक मोटो के लिए आपके साथ कदम से कदम मिला करके चलेगा। तो आज जीव विज्ञान को पढ़ने के क्रम में मैं आपसे पाचन क्रिया पर डिस्कस करने वाला हूं कि पाचन क्रिया किस प्रकार से संपन्न होती है और पाचन क्रिया में पाचक अंग कौन-कौन से हैं, पाचक ग्रंथियां कौन-कौन सी हैं। तो बहुत सारे प्रश्न हमारे पाचन तंत्र से आते हैं, हम उन सभी प्रश्नों पर बिल्कुल विस्तृत व्याख्या आपके साथ करेंगे। तो पहले देखिए, पाचन के पहले पोषण आता है और पोषण के ही चार क्रम हम शामिल करते हैं। पोषण अर्थात न्यूट्रिशन के चार क्रम होते हैं, चारों क्रम में पाचन भी एक महत्वपूर्ण भाग है। अगर हम बात करें पोषण के क्रमों की, तो पोषण में पोषण के कुल चार भाग होते हैं, जिसमें हम पहला भाग शामिल करते हैं जिसमें होता है भोजन का अंतर्ग्रहण, भोजन का अंतर्ग्रहण, भोजन का अंतर्ग्रहण। और दूसरी क्रिया होती है भोजन का पाचन, तीसरी क्रिया होती है भोजन का अवशोषण, एब्जॉर्प्शन इसको कहते हैं, भोजन का अवशोषण। और चौथी क्रिया होती है स्वांगीकरण। तो इन चारों क्रियाओं के माध्यम से पोषण और पोषक पदार्थ हमें वास्तव में प्राप्त होते हैं। अगर हम बात करें कि भोजन का अंतर्ग्रहण क्या है, तो जब मनुष्य भोजन के ठोस अणुओं को मुख में लेता है और निगलता है, मुख में लेता है, जिससे भोजन के ठोस अणु दांतों द्वारा महीन और छोटे कणों में बदल दिए जाते हैं और मनुष्य इसको निगल जाता है, तो यह भोजन का अंतर्ग्रहण कहलाता है। और यदि हम बात करें भोजन का पाच, भोजन के पाचन की, तो पाचन वह क्रिया है जिसमें भोजन के ठोस, जटिल और अघुलनशील अणुओं को विभिन्न एंजाइमों की उपस्थिति में ठोस को सरल, ठोस को तरल, जटिल को सरल और अघुलनशील को घुलनशील भागों में तोड़ना ही पाचन कहलाता है। और यदि हम बात करें भोजन के अवशोषण की, एब्जॉर्बेशन की, तो ये एब्जॉर्बेशन की क्रिया पाचन तंत्र, पाचन के बाद संपन्न होती है। और एब्जॉर्बेशन की क्रिया में भोजन के पचे हुए छोटे-छोटे अणु जैसे एमिनो अम्ल, वसा, प्रोटीन के अणु, यह सब छोटी आंत में उपस्थित विलाई द्वारा अवशोषित करके रक्त में, रुधिर में पहुंचा दिए जाते हैं। तो इस क्रिया को हम अवशोषण कहते हैं। और इसके बाद नंबर आता है स्वांगीकरण का। तो जब अवशोषित किया गया भोज्य पदार्थ, फूड स्टफ्स, यह ऊतकों की मरम्मत करता है, कोशिकाओं का निर्माण करता है, कोशिकाओं में घुल करके हमारे अंगों को ऊर्जा प्रदान करता है। यह एमिनो अम्ल, प्रोटीन या पेप्टोन या दोस्तों अन्य रूप में भी होता है। तो ध्यान रहे, जब यह ऊतकों का निर्माण करता है, टूटे फूटे अंगों की मरम्मत करता है, तो इसे हम स्वांगीकरण कहते हैं। और जब एमिनो अम्ल कभी-कभी अधिक मात्रा में हो जाता है तो एमिनो अम्ल को यकृत अमोनिया और यूरिया में बदल करके उत्सर्जी अंगों के द्वारा मूत्र और पसीने के रूप में बाहर कर देता है। तो पोषण की ये चार अवस्थाएं हैं, इन चारों अवस्थाओं में आज हम चर्चा करेंगे आपसे भोजन का पाचन। तो पाचन तंत्र क्या है और पाचक, पाचन तंत्र में पाचक अंग कौन-कौन से और पाचक ग्रंथियां कौन-कौन सी हैं, आज चर्चा इस पर हम आपसे करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं पाचन तंत्र। इसे हम कहते हैं डाइजेस्टिव सिस्टम। डाइजेस्टिव सिस्टम यानी पाचन तंत्र। भोजन मनुष्य के लिए आवश्यक और मूलभूत जरूरत दोस्तों होती है। भोजन बहुत ही आवश्यक मनुष्य के लिए है, क्योंकि भोजन के द्वारा क्या होता है, मनुष्य को ऊर्जा और ताप उपलब्ध होता है। अब मैं बात कर रहा हूं आपसे पाचन की। तो पाचन क्या है, पाचन कैसे होता है, इन सारी बातों पे आपसे विस्तृत मैं व्याख्या करूंगा। तो सबसे पहले अगर हम बात करें कि पाचन क्या है, डाइजेशन क्या है, तो एक बार पहले इन सबसे आने वाले प्रश्नों पर आपसे डिस्कस करता हूं। जैसे प्रश्न किस प्रकार से बनते हैं कि मुंह में पचे भोजन को क्या कहते हैं, या दांत को, दांत किस प्रकार के होते हैं, ऐसा स्वाद जो लाजवाब होता है, खट्टा, मीठा, कड़वा या नमकीन के अतिरिक्त कौन सा स्वाद जो लाजवाब स्वाद होता है, यह प्रश्न भी परीक्षा में आ चुका है। इसके अतिरिक्त वह कौन सा भाग है जो अग्नाशयी, जो अमाशयी रस को ग्रास नली में आने से रोकता है, वह कौन सा भाग है जो श्वास को ग्रास नली में जाने से रोकता है, वह कौन सा भाग है जो नासिका में होता है और भोजन के अणु को नाक से बाहर आने से रोकता है। बहुत से प्रश्न यहाँ से बनते हैं। आमाशय से बनने वाले प्रश्न, छोटी आंत बड़ी आंत से बनने वाले प्रश्न, यकृत से बनने वाले प्रश्न, सभी प्रश्नों पर विस्तृत आपसे मैं चर्चा करूंगा। तो सबसे पहले हमें यह जानना कि पाचन क्या है। दोस्तों, जब हम भोजन करते हैं तो वह ठोस होता है, जटिल होता है और अघुलनशील होता है। तो भोजन कैसा होता है? ठोस, जटिल और अघुलनशील। तो भोजन ठोस, जटिल और अघुलनशील होता है। जब भोजन के ठोस और अघुलनशील, अघुलनशील अणुओं को विभिन्न एंजाइमों की उपस्थिति में, विभिन्न एंजाइमों की उपस्थिति में विभिन्न एंजाइमों की उपस्थिति में जब हम ठोस को तरल, जटिल को सरल और अघुलनशील को घुलनशील भागों में तोड़ना ही क्या कहलाता है? पाचन कहलाता है। ठीक, तो भोजन के ठोस, जटिल और अघुलनशील अणुओं को विभिन्न एंजाइमों की उपस्थिति में ठोस को तरल, जटिल को सरल और अघुलनशील को घुलनशील भागों में तोड़ना ही पाचन कहलाता है। अगर मैं बात करूं जटिल क्या है, सरल क्या है, जैसे हम भोजन करते हैं तो उसमें क्या होता है, जटिल कार्बोहाइड्रेट। जटिल कार्बोहाइड्रेट भोजन में होता है वसा, प्रोटीन। तो दोस्तों भोजन में क्या होता है, जटिल कार्बोहाइड्रेट, जटिल वसा और जटिल प्रोटीन होती है। तो जब एंजाइमों की सहायता से इस जटिल कार्बोहाइड्रेट को, कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट को ग्लूकोज या माल्टोज, वसा को ग्लिसरॉल और प्रोटीन को एमिनो अम्ल में बदलना क्या होता है, पाचन कहलाता है। अब ये जटिल अणु है और ये क्या है, सरल अणु है, ये कॉम्प्लेक्स है और ये क्या है, सिंपल है। तो दोस्तों भोजन के ठोस, जटिल और अघुलनशील अणुओं को विभिन्न एंजाइमों की सहायता से ठोस को तरल, जटिल को सरल और अघुलनशील को घुलनशील अणुओं में तोड़ना ही पाचन कहलाता है। अब मैं बात करूं अगर पाचन तंत्र के अंगों की, तो पाचन तंत्र में कौन-कौन से अंग होते हैं या पाचन तंत्र को कितने भाग में बांटा गया है, तो बहुत बड़ा विषय जानने के लिए है ये। देखिए जो हमारा पाचन तंत्र होता है दोस्तों, जो हमारा पाचन तंत्र होता है, पाचन तंत्र में बहुत सारे भाग होते हैं जिन भागों से परीक्षाओं में लगातार प्रश्न पूछता है। तो इन सब भागों पे हम डिस्कस आपसे करते रहेंगे। यहां पर पाचक अंग कौन से हैं या पाचक ग्रंथियां कौन-कौन सी होती हैं, क्योंकि सभी भागों से परीक्षाओं में निरंतर प्रश्न बनते आए हैं।
हमारे पाचन तंत्र के बहुत सारे भाग होते हैं, छोटी आंत, बड़ी आंत, ये सब भाग होते हैं, परंतु प्रश्न ये पूछता है कि पाचन तंत्र का सबसे बड़ा भाग क्या है। अगर प्रश्न ऐसा बनता है तो यह एक जटिल क्वेश्चन है, क्योंकि अगर पूछता है कि पाचन तंत्र का सबसे बड़ा भाग क्या है तो हमारा आंसर क्या होता है? हमारा आंसर होता है छोटी आंत, जो कि सही आंसर नहीं है, बल्कि हमारे पाचन तंत्र का सबसे बड़ा भाग क्या होता है, वो हमारा आहार नाल होता है, जिसे को हम एलिमेंट्री कैनाल कहते हैं। तो आहार नाल होता है जिसे हम एलिमेंट्री कैनाल कहते हैं। तो दोस्तों आहार नाल के विषय में आहार नाल के कौन-कौन से भाग होते हैं, सारे पॉइंट्स मैं आपसे डिस्कस करूंगा और बहुत अच्छे से करूंगा। जैसे दांत से प्रश्न पूछता है कि दांत कितने प्रकार के होते हैं, दांत हमारे ऐसे कितने दांत हैं जो अस्थायी दांत होते हैं, एक बार टूटते हैं और दोबारा निकल जाते हैं। ऐसे दांत कितने होते हैं जो अस्थायी होते हैं, टूटने के बाद दोबारा नहीं निकलते। ऐसे बहुत सारे प्रश्न। अपेंडिक्स क्या है, विलाई कहाँ होती है, सीकम और कोलन का क्या कार्य है, ये सारा प्रश्न। छोटी आंत में ग्रहणी का क्या कार्य है दोस्तों, या फिर अब देखिए लगभग लगभग क्या है, पाचन तंत्र का जो डायग्राम होता है वह मैंने बहुत कुछ यहां बना दिया है आपके सामने। और पाचन तंत्र में कुछ ऐसे भाग होते हैं जहां से लगातार प्रश्न पूछता है कि पाचन तंत्र में ऐसी कौन सी ग्रंथि है जिसे हम मिश्रित ग्रंथि कहते हैं। तो आप देख सकते हैं लगभग लगभग यहाँ पे फिगर जो है पाचन तंत्र का मैंने बना दिया है आपके सामने। अब हम बात करेंगे इन अंगों की कि कौन-कौन सा अंग क्या होता है, कौन-कौन सा अंग क्या करता है पाचन तंत्र में। देखिए अगर हम बात करते हैं अंगों की तो दोस्तों सबसे पहला जो भाग हमारा पाचन तंत्र में होता है इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं मुख गुहा, या इस भाग को हम कहते हैं बकल कैविटी। इसे हम मुख गुहा या इसे हम बकल कैविटी के नाम से भी जानते हैं। और सबसे आखिरी वाला भाग जो पाचन तंत्र में हमारे होता है इसे हम कहते हैं गुदाद्वार इसे हम कहते हैं गुदा द्वार, जिसे अंग्रेजी में एनस भी कहते हैं, अंग्रेजी में एनस भी कहते हैं। तो अगर मैं बात करूं पाचन तंत्र के भागों की, तो जो हमारा पाचन तंत्र होता है वो कहां से कहां तक होता है दोस्तों? वो आपका पाचन तंत्र जो हमारा होता है ये मुख गुहा से लेकर के मल द्वार तक होता है, यानी एनस तक होता है। देखिए अब मुख गुहा से लेकर के एनस तक का भाग क्या कहलाता है, यह एक महत्वपूर्ण विषय है। ठीक है, मुख गुहा से लेकर के एनस तक का भाग क्या कहलाता है? देखिए इस पूरे भाग को हम कहते हैं आहार नाल। इस पूरे भाग को हम क्या कहते हैं? इस पूरे भाग को हम कहते हैं आहार नाल, या इसे हम कहते हैं एलिमेंट्री कैनाल। तो अब आपके सामने जो आपका एक प्रश्न था वो यहां पर सॉल्व हो चुका है कि पाचन तंत्र का सबसे लंबा भाग क्या होता है। तो पाचन तंत्र का सबसे लंबा भाग आहार नाल होता है, जो कि मुख गुहा से लेकर के एनस तक फैला हुआ है। और इस आहार नाल की जो लंबाई है लगभग नौ से दस मीटर के अप्रोक्सीमेट होती है। और जब व्यक्ति मर जाता है तो मरने के बाद उसकी आहार की आहार नाल की लंबाई लगभग एक मीटर तक बढ़ जाती है। तो यह सबसे लंबा भाग होता है आहार नाल। तो आहार नाल क्या है? पाचन तंत्र का सबसे लंबा भाग है। और आहार नाल को हम जैव रासायनिक प्रयोगशाला कहते हैं। क्या कहते हैं? जैव रासायनिक प्रयोगशाला कहते हैं, क्योंकि इसमें रासायनिक ऊर्जा के रूप में हमको ऊर्जा मिल जाती है। तो यह क्या है? जैव रासायनिक ऊर्जा भी है। और इसकी लंबाई लगभग नौ से दस मीटर के आसपास होती है। और यह पाचन तंत्र का सबसे लंबा भाग है आहार नाल। और यदि मैं बात करूं आहार नाल की कि आहार नाल को हमने कितने भाग में बांटा है, तो आहार नाल के कुल दो भाग होते हैं। आहार नाल के कुल दो भाग हैं, एलिमेंट्री कैनाल के कुल दो भाग हैं। एक हम शामिल करते हैं पाचक अंग के रूप में, डाइजेस्टिव ऑर्गन के रूप में, और एक होती है संभा जो है संभावित जो यहाँ पे ग्लैंड्स होती हैं, ठीक है, एसोसिएटेड ग्लैंड्स होती हैं, जिनको हम कहते हैं पाचक ग्रंथियां। तो पाचक अंग और पाचक ग्रंथियां दो भाग यहाँ पर होते हैं, यानी हमने पूरे आहार नाल को दो भाग में बांट दिया, एक पाचक अंग और दूसरी क्या है, पाचक ग्रंथियां। एक डाइजेस्टिव ऑर्गन और एक क्या है, डाइजेस्टिव ग्लैंड। हमने इसको दो भाग में बांट दिया। अगर हम डाइजेस्टिव ऑर्गन की बात करें तो पहला अंग हमारा, पहला ही अंग क्या होता है, हमारा जो पहला ही ऑर्गेनेल्स है, पहला जो हमारा ऑर्गन है, इसे हम कहते हैं मुख गुहा अर्थात बकल कैविटी।
अर्थात बकल कैविटी। अब मैं यहां आपके सामने सबसे पहले मुख गुहा के बारे में संपूर्ण प्रश्नों पर चर्चा करूंगा। देखिए, जो मुख गुहा होता है, मुख गुहा हमारे होंठ से खुलता है और फेरिंग्स यानी कि जो ग्रसनी होती है वहां खत्म होता है। अगर मैं बात करूं मुख गुहा की, तो दोस्तों मुख गुहा में क्या होता है, इसमें तीन भाग होते हैं। दांत, पहला भाग क्या होता है दांत, दूसरा भाग जीभ और तीसरा भाग क्या होता है लार। लेकिन इसको हमने अलग इसको हमने अलग अलग पढ़ना है, लार को अलग पढ़ना है और दांत को अलग और जीभ को अलग पढ़ना है। तो फ्रेंड्स पहला क्या भाग हो गया मुख गुहा, और इसमें दूसरा भाग होता है ग्रसनी, जिसे हम कहते हैं फेरिंग्स। ग्रसनी होता है फेरिंग्स, और तीसरा भाग होता है ग्रास नली, और ग्रास नली को हम क्या कहते हैं, ग्रास नली को हम कहते हैं ओइसोफेगस। ग्रास नली के बाद जो चौथा भाग है वो आपका आमाशय, और आमाशय सबसे चौड़ा भाग होता है हमारे पाचन तंत्र का। आमाशय स्टमक, इसके बाद छोटी आंत अर्थात स्मॉल इंटेस्टाइन, और छोटी आंत आहार नाल का सबसे लंबा भाग है स्मॉल इंटेस्टाइन। और दोस्तों एक होता है बड़ी आंत जिसे हम कहते हैं लार्ज इंटेस्टाइन। तो ध्यान देना, इन सभी अंगों पर चर्चा मुझे करनी है आप लोगों से, इन सभी अंगों पर, और इसके बाद जो ग्रंथियां आती हैं उन ग्रंथियों पर। तो ये तो हो गए पाचक अंग, ऐसे अंग जो पाचन क्रिया में सहायता करते हैं। और अगर मैं पाचक ग्रंथियों की बात करूं तो सबसे पहली ग्रंथि कौन सी होती है? सबसे पहली ग्रंथि होती है सलाइवरी ग्लैंड, जिसे हम कहते हैं लार ग्रंथि। तो लार ग्रंथि सबसे पहली ग्रंथि है जो पाचन क्रिया में सहायता करती है। उसके बाद दूसरी ग्रंथि होती है जठर ग्रंथि अर्थात गैस्ट्रिक ग्लैंड, जठर ग्रंथि अर्थात गैस्ट्रिक ग्लैंड। और तीसरी होती है यकृत, और यकृत के बाद जो चौथी ग्रंथि है उसे हम कहते हैं अग्नाशय। तो ये कुल चार ग्रंथियां होती हैं। अग्नाशय का मतलब होता है पैंक्रियाज, या पैंक्रियाज को हम क्लोम नाम से भी जानते हैं। तो पूरे पाचन क्रिया को, पूरे पाचन तंत्र को हम इन्हीं भागों में डिवाइड कर देते हैं। और इन भागों में डिवाइड करने के बाद पहले हम पढ़ते हैं पाचक अंगों के बारे में, फिर पढ़ते हैं पाचक ग्रंथियों के बारे में। तो सबसे पहले मैं चर्चा करूंगा आपसे पाचक अंग के विषय में, उसके बाद पाचक ग्रंथ के विषय में। तो आइए देखते हैं कि सबसे पहला जो अंग हमारा है उसकी क्या-क्या विशेषताएं हैं। जो पहला हमारा अंग है उसे हम कहते हैं मुख गुहा। तो मुख गुहा में जो पहला भाग है दांत है। तो सबसे पहले चर्चा किस पे करेंगे आपसे, दांत पे करेंगे। तो दांत कैसे बने होते हैं, सबसे पहला प्रश्न हमारा यही बनता है। तो ध्यान देना, दांत बनते हैं कैल्शियम और फास्फोरस के। दांत बनते हैं कैल्शियम और फास्फोरस के।
और दांतों में सबसे अधिक मात्रा में फास्फोरस होता है, दांत इसलिए मजबूत रहते हैं। और यदि किसी व्यक्ति में फास्फोरस की मात्रा बढ़ जाती है तो उसे क्या होता है, फास्फोरस की मात्रा बढ़ जाने से फ्लोरोसिस भी हो सकता है। अब देखिए दांत से आने वाला अगला प्रश्न। प्रश्न दोस्तों ये बनता है कि दांत कैल्शियम और फास्फोरस के बने होते हैं, लेकिन दांत की सबसे ऊपरी और चमकदार परत क्या कहलाती है? दांत कुछ इस प्रकार देखिए होता है, दांत कुछ हमारा इस प्रकार से होता है। और यहां देखिए क्या होता है, दांत में कुछ रुधिर वाहिनियां होती हैं, दांत में कुछ रुधिर वाहिनियां होती हैं, रुधिर वाहिनियों के अतिरिक्त यहां तंत्रिकाएं भी फैली होती हैं। तो दांत हमारे इस प्रकार से होते हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि दांत के जो सबसे ऊपरी और चमकदार परत होती है उसे हम क्या कहते हैं, यह प्रश्न बन चुका है कि दांत के ऊपरी और चमकदार परत को हम क्या कहते हैं। तो दांत हमारे इस प्रकार से होते हैं। तो ध्यान देना, दांत का सबसे पहला भाग क्या कहलाता है, क्राउन कहलाता है, अर्थात शिखर कहलाता है। और दांत में जो ऊपरी परत जो सफेद चमकदार होती है उस परत को हम कहते हैं डेंटाइन। तो अगर प्रश्न ऐसा बनता है कि दांत के सबसे ऊपरी और चमकदार परत क्या कहलाती है, तो हमारा आंसर क्या होगा, डेंटाइन कहलाती है, डेंटाइन कहलाती है। अब देखिए जो ये नीचे वाला भाग होता है, ये दांतों में जिसको हम रूट कहते हैं, ये रूट होता है। और दांत के अंदर कुछ तंत्रिकाएं और कुछ रक्तवाहिनियां भी होती हैं। यह प्रश्न बना हुआ है कि संपूर्ण शरीर का सबसे मजबूत भाग इनेमल कहाँ होता है, तो इनेमल पूरे बॉडी का सबसे मजबूत पार्ट है, यह हमारे जबड़े में होता है, जौ के अंदर होता है। देखिए अब दांत कैल्शियम फास्फोरस के बने होते हैं। दांत का सबसे सफेद जो परत होती है उसको हम डेंटाइन कहते हैं। तो मनुष्य में जीवन भर क्या होता है, मनुष्य के जीवन में कुल बत्तीस दांत निकलते हैं और इन बत्तीस दांतों में आठ, लगभग बीस दांत ऐसे होते हैं जो एक बार टूटते हैं और दोबारा निकलते हैं। तो बीस दांत हमारे ऐसे हैं जो एक बार टूटते हैं और दोबारा निकलते हैं। इन दांतों को हम क्या कहते हैं, इन दांतों को हम कहते हैं अस्थायी दांत। तो बीस दांत कुल ऐसे हैं। देखिए बत्तीस दांतों में बीस दांत ऐसे होते हैं जिनको हम कहते हैं अस्थायी दांत। इन्हें हम कहते हैं अस्थायी दांत या इनको हम कहते हैं दूध के दांत। ठीक है, दूध के दांत टूटने के बाद जब दांत निकलते हैं तो दांतों की कुल संख्या कितनी होती है, बत्तीस। और बत्तीस कितने होते हैं, अस्थायी दांत होते हैं, अर्थात यह दांत टूटने के बाद दोबारा नहीं निकल पाते। तो अस्थायी दांत कुल बत्तीस होते हैं, कोई कुल बीस होते हैं और अस्थायी दांतों की संख्या कुल बत्तीस होती है। अब देखिए अगर हम बात करें दांतों के प्रकार की, तो देखिए बेसिकली क्या होता है, दांत दो प्रकार के होते हैं। एक होता है होमोडोंट जिसे कहते हैं समदंती, और एक होता है हेट्रोडोंट, जिसे हम कहते हैं विषमदंती। तो दांत दो प्रकार का होता है, समदंती और विषमदंती। देखिए, समदंती का मतलब होमोडोंट, विषमदंती का मतलब क्या होता है? हेट्रोडोंट। समदंती में वे जंतु आते हैं जिनके अंदर उपस्थित सभी दांत एक समान होते हैं, उनको समदंती कहते हैं। और विषमदंती का तात्पर्य है हेट्रोडोंट, वे जंतु जिनके दांत अलग अलग प्रकार के होते हैं। तो आपको ये एनालिसिस हो गया होगा कि हमारे दांत तो अलग प्रकार के हैं, तो हम तो समदंती नहीं होंगे, हम क्या होंगे? विषमदंती। ध्यान रहे, डॉल्फिन मछली, क्रोकोडाइल, ये सब क्या होते हैं? समदंती में आते हैं। लेकिन जो मनुष्य हैं और कुछ जानवर होते हैं जो विषमदंती होते हैं। अब हम बात करें विषमदंती क्या मतलब क्या है दोस्तों? जो दांत हमारे होते हैं, दांत हमारे होते हैं वो अलग प्रकार के, जैसे जो सामने के दांत होते हैं वो चिपटे होते हैं और इन दांतों का कार्य होता है भोजन को काटना। इन दांतों को हम कहते हैं इंसीजर। ध्यान देना, इन्हें क्या कहते हैं? इन्हें हम कहते हैं इंसीजर। और इनका कार्य क्या होता है? भोजन को काटना। तो ये भोजन को काटते हैं इंसीजर। और अगर हम बात करें इनके संख्या की, तो इनकी संख्या देखिए चार ऊपर चार नीचे होती है, चार ऊपर होती है और चार जो है चार नीचे होती है, तो कुल कितने होते हैं ये? आठ होते हैं। ठीक है ना। देखिए दो दूनी चार और दो दूनी चार, चार ऊपर चार नीचे कितने हो गए? आठ हो गए। तो जो हमारे शरीर के अंदर इंसीजर होते हैं कितने होते हैं? आठ होते हैं। अगर हम बात करें दूसरा केनाइन की, तो केनाइन को हम हिंदी में कहते हैं छेदक या इसे कहते हैं रदनक। तो केनाइन वे दांत होते हैं जो नुकीले होते हैं और साइड में यहां होते हैं, और केनाइन की सहायता से हम वस्तुओं को चीरते फाड़ते हैं और छेदते हैं। तो केनाइन चीरने और फाड़ने का काम करता है। देखिए जो शेर का केनाइन होता है वो बड़ा बड़ा होता है, इस प्रकार का होता है, ऐसे होता है। शेर एक ही बार पकड़ता है तो पांच किलो मांस निकाल लेता है, और हम लोग, हमारे केनाइन छोटे छोटे होते हैं, बीस ग्राम में निकाल नहीं पाते। कहने का मतलब ये है कि हमारा पाचन तंत्र एक्चुअली में मांस खाने के लिए नहीं बना है। तो केनाइन जो बगल के दांत होते हैं, जो नुकीले होते हैं, इनको हम केनाइन कहते हैं। और केनाइन की जो कुल संख्या हमारे अंदर होती है वह कितनी होती है? One by one into two, अर्थात दो ऊपर और दो नीचे कितने हो गए? चार हो गए। तो केनाइन की कुल संख्या हमारे अंदर कितनी होती है? चार होती है। दो, दो एक कम दो, दो एक कम दो, दो दो चार होती है। अब हम बात करें आगे की, तो जो आगे दांत हमारे होते हैं उनको हम कहते हैं अग्रचर्वणक, अर्थात हम कहते हैं प्रीमोलर। तो अग्रचर्वणक, अग्रचर्वणक ऐसे दांत हैं जो भोजन को चबाने का कार्य करते हैं।
ठीक है, यह भोजन को चबाते हैं अग्र चवर्णक। और अगर हम इनके संख्या की बात करें तो ये होते हैं आठ। कितने होते हैं ये? आठ होते हैं। और अगला होता है आपका चवर्णक, जिसे कहते हैं मोलर्स। और मोलर्स वह दांत होते हैं जो गोल होते हैं, और ये दांत क्या करते हैं, भोजन को पीसते हैं, और इनकी कुल संख्या होती है बारह, यानी छह ऊपर और छह नीचे, कुल होती है बारह। अब आप देखिए, क्या दांत हमारे समान है? नहीं, विषम प्रकार के हैं। तो दांत हमारे विषम प्रकार के हैं, इसलिए हम क्या हैं, विषम दंती हैं। और मैंने आपसे कहा कि बीस दांत ऐसे होते हैं जो एक बार टूटते हैं दोबारा निकलते हैं, तो हम दुई बार दंती भी हैं। और जो दांत हमारे होते हैं जबड़े के गर्त के अंदर से निकलते हैं, तो हम गर्त दंती भी हैं। तो हम विषम दंती अर्थात हेटेरोडोंट, डिफियोडोंट्स अर्थात द्विबार दंती, और थीकोडोंट अर्थात गर्त दंती, क्योंकि दांत हमारे जबड़े के गर्त के अंदर से निकलते हैं। और दोस्तों दांत हमारे क्या होते हैं, अलग अलग प्रकार के अलग अलग कार्यों को करने वाले होते हैं। अगर प्रश्न ये बन जाए कि दांतों की संख्या बारह वर्ष तक कितनी होती है, तो ध्यान में रहे कि बारह वर्ष तक कुल दांतों की संख्या बीस होती है। अगर बात आए उन्नीस वर्ष तक, तो उन्नीस वर्ष तक दांतों की कुल संख्या हमारे अंदर वो अट्ठाईस होती है। और उन्नीस वर्ष के दांत उन्नीस वर्ष के बाद चार दांत निकलते हैं, उन चारों को हम बुद्धि के दांत कहते हैं, टीथ ऑफ विजडम कहते हैं। और वो चार दांत आपके कौन से होते हैं, मोलर होते हैं। ठीक, उनको बुद्धि के दांत कहते हैं। वह उन्नीस वर्ष के बाद निकलते हैं, तो उन्नीस वर्ष के बाद दांतों की कुल संख्या बत्तीस हो जाती है। तो ये रहा दांतों के विषय में कुछ विशेष। अब हम बात करते हैं जीभ के बारे में कि जीभ का क्या महत्व है। तो फ्रेंड्स, अगर हम बात करें जीभ की, तो ध्यान देना जो जीभ हमारी होती है बहुत सेंसिटिव होती है, मोटी और मांसल होती है। जीभ हमारी मोटी और मांसल होती है, जिसमें पुनर्उद्भवन क्षमता बहुत ज्यादा होती है। और यदि जीभ की हम बात करें तो देखिए कुल मिलाकर के जीभ का आकार कुछ ऐसा होता है, लगभग लगभग जो है दस से बारह सेंटीमीटर। और जीभ में स्वाद कलिकाएं होती हैं। इन स्वाद कलिकाओं से कुछ फ्लूइड निकलता है, कुछ तरल भाग निकलता है, और वह तरल पदार्थ क्या करता है, हमें वस्तुओं का स्वाद करवाता है। तो जीभ कुछ इस प्रकार से होती है और जीभ के अलग-अलग भागों से अलग-अलग स्वाद मिलता है।
जैसे अब यह जीभ हो गई, अगर हम बात करें जीभ के सबसे पीछे वाले भाग से, सबसे लास्ट वाले भाग से कौन सा स्वाद मिलता है, तो ध्यान देना सबसे पीछे वाले भाग से हमें तीखा या कड़वा स्वाद मिलता है। तो सबसे आखिरी वाले भाग से क्या होता है, हमको तीखा या कड़वा स्वाद मिलता है। और अगर हम बात करें जीभ के पार्श्व वाले भाग से, तो यहाँ से हमको खट्टा स्वाद का अनुभव होता है, यानी यहाँ से क्या होता है, सावर, खट्टा स्वाद का अनुभव होता है। अगर हम बात करें जीभ के अग्र और मध्य भाग से, तो यहाँ हमको सॉल्ट अर्थात नमकीन का अनुभव होता है, नमकीन स्वाद का अनुभव होता है। और यदि हम बात करें जीभ के सबसे आगे वाले भाग से, तो जीभ के सबसे आगे वाले भाग से हमको मीठा स्वाद प्राप्त होता है। तो जीभ के विभिन्न अंगों से हमें अलग-अलग प्रकार का स्वाद प्राप्त होता है, इस बात का विशेष ध्यान दीजिएगा। और एक स्वाद ऐसा होता है जिसे हम लाजवाब कहते हैं, और यह लाजवाब स्वाद लगभग जीभ के आधे हिस्से से प्राप्त होता है। और इस लाजवाब स्वाद में क्या होता है, इस लाजवाब स्वाद में सभी शामिल होते हैं, और इस लाजवाब स्वाद का नाम है ओमामी। इसे हम कहते हैं ओमामी। और ओमामी वह स्वाद है जिसमें हम कहते हैं कि भोजन लाजवाब था, बहुत ही सुंदर, बहुत मतलब उसका कोई स्वाद है बता नहीं सकते, लाजवाब स्वाद था भोजन का। तो लाजवाब स्वाद को ओमामी कहते हैं। और इसके अतिरिक्त आगे वाले भाग से मीठा स्वाद, पार्श्व वाले बगल वाले भाग से खट्टा स्वाद, पीछे वाले भाग से तीखा स्वाद और अग्र और मध्य के भाग से नमकीन स्वाद का अनुभव होता है। और ये जीभ ऐसा अंग है जो दांतों की सफाई करने में सहायक है। जीभ हमारे भोजन को लार में अच्छी तरह से मिला देती है और जीभ की सहायता से हम बोलने में सफल हो पाते हैं। स्वर तंत्र का निर्माण भी जीभ की सहायता से ही हो पाता है। और यदि हम आगे बात करें इसके बाद के आने वाले भागों की, तो देखिए जीभ के बाद हम भाग पढ़ते हैं लार के विषय में। लार का दोस्तों मतलब होता है सेला, सेलाइवा। अब देखिए जो सेलाइवा होती, जो लार होती है, जो लार होती है, दरअसल लार एक तरल पदार्थ है। लार एक क्या है, सेलाइवा एक लिक्विड फॉर्म में वस्तु दोस्तों होती पदार्थ होता है। जो सेलाइवा है, सेलाइवा का स्राव कुछ लार ग्रंथियां मिलकर करती हैं। हमारे शरीर में कुल मिलाकर के मुख गुहा में कुल तीन लार ग्रंथियां हैं। जो पहली है इसका नाम क्या है, पैरोटिड। पैरोटिड जो ग्रंथि होती है वो हमारे कान के पास होती है। जो पैरोटिड ग्लैंड ग्लैंड होती है वो बिल्कुल कान के पास होती है, यहाँ पर इस जगह पर उसके, उसकी लोकेशन होती है। और ध्यान देना यही वो ग्रंथि है जो टाइलिन एंजाइम का स्राव करती है एक्चुअली में, ठीक है ना। और इसी ग्रंथि में, इसी ग्रंथि में सूजन के कारण क्या होता है, गलसुआ भी हो जाता है। तो एक ग्रंथि ये है जो कान के पास होती है, दूसरी ग्रंथि होती है जिसे हम कहते हैं सबलिंगुअल।
और सबलिंगुअल ऐसी ग्रंथि है दोस्तों जो हमारे जीभ के नीचे होती है। तो जीभ के नीचे होती है सबलिंगुअल, और जो तीसरी ग्रंथि है उसे हम कहते हैं सबमैंडिबुलर। तो सबमैंडिबुलर, तो ये कुल मिलाकर के तीन जोड़ी लार ग्रंथियां क्या करती हैं, ये जबड़े के पास होती है, ये होती है जबड़े के पास। तो कुल मिलाकर के ये तीन जोड़ी लार ग्रंथियां मिलकर के लार का स्राव करती हैं और प्रतिदिन लगभग एक से डेढ़ लीटर लार निकलता है हमारे मुंह के अंदर से। अगर मैं बात करूं लार की, तो दोस्तों जो लार होती है, जो सलाइवा होती है लार, वो निकलता है प्रतिदिन लगभग एक से डेढ़ लीटर, एक से डेढ़ लीटर निकलता है प्रतिदिन। और ध्यान देना दोस्तों, लार में sodium chloride, sodium chloride, potassium chloride, इसके अतिरिक्त mucin, sodium chloride, potassium chloride, इसके अतिरिक्त mucin, ptyalin enzyme, lysozyme enzyme, lysozyme enzyme, ये सभी भाग हमारे लार में ही पाए जाते हैं। देखिए लार एक ऐसा तरल पदार्थ है जो हमारे जीभ को, हमारे मुख को हमेशा गीला रखता है, जिससे हमें प्यास नहीं लगती। और लार भोजन को गीला करके उसकी लुगदी बनाता है, जिसकी सहायता से दांत भोजन को आसानी से पीस देता है। दोस्तों लार में कुछ एंटीटॉक्सिन होते हैं जो भोजन के साथ आने वाले जीवाणुओं को नष्ट भी कर देते हैं। तो बेसिकली क्या होता है, जो लार होती है, लार का पीएच मान 6 से 7 के बीच रहता है, यानी अम्लीय या उदासीन। तो लार हमारा या तो अम्लीय प्रवृत्ति का होता है या उदासीन प्रवृत्ति का होता है। यह बात ध्यान में रहे आपके कि सलाइवा का पीएच वैल्यू कितना होता है, 6 और 7 के बीच रहता है। ये होता है पीएच मान सलाइवा का। तो अगर हम बात करें कि यह पाचन किस प्रकार से करती है, सलाइवा कैसे भोजन का पाचन करती है, जरा इसको भी हम देख लेते हैं। क्योंकि देखिए प्रश्न बना हुआ है कि मुख गुहा में पचा हुआ भोजन क्या कहलाता है, तो आपने सुना होगा बोलस के बारे में। यही दोस्तों नाम है बोलस। देखिए यानी कि हमारे मुख गुहा में पचा भोजन क्या कहलाता है, बोलस कहलाता है। अब देखिए जो लार हमारी होती है, लार में एंजाइम क्या होता है, टायलिन। दोस्तों हमारे भोजन में क्या होता है, स्टार्च। तो जब यह स्टार्च मिलता है टायलिन के साथ, जब यह मिलता है टायलिन के साथ, तो होता क्या है, जब स्टार्च मिलता है टायलिन के साथ तो लार क्या होती है, लार होती है उदासीन प्रवृत्ति की। लार क्या होती है, उदासीन माध्यम होता है, उदासीन माध्यम होता है, यानी कि न्यूट्रल होता है। और देखिए इसके बाद क्या प्राप्त होता है दोस्तों, इसके बाद प्राप्त होता है माल्टोज। इसके बाद माल्टोज प्लस डेक्सट्रोज प्राप्त होता है।
देखिए स्टार्च को हम कहते हैं मंड। यही वो लार है जो भोजन का पाचन शुरू करती है। जब स्टार्च जब स्टार्च टाइलिन एंजाइम के द्वारा माल्टोज और डेक्सट्रोज में बदल दिया जाता है तो इसको हम भोजन का प्रथम पाचन कहते हैं। तो प्रश्न आता है कि भोजन का पाचन, डाइजेशन कहाँ से स्टार्ट होता है? तो प्रश्न का आपका आंसर क्या होगा? मुख गुहा से, क्योंकि लार में उपस्थित टाइलिन एंजाइम जटिल कार्बोहाइड्रेट स्टार्च को, ये क्या होता है? ये कॉम्प्लेक्स होता है। ये होता है कॉम्प्लेक्स, क्योंकि ये क्या है? ये डाइसेकेराइड है। कार्बोहाइड्रेट तीन प्रकार के होते हैं, पहला मोनोसेकेराइड, उसके बाद डाइसेकेराइड, उसके बाद क्या है? पॉलीसेकेराइड। तो ध्यान देना ये क्या है? ये पॉलीसेकेराइड है। तो जो हमारी लार में उपस्थित टाइलिन एंजाइम होता है वो इस पॉलीसेकेराइड को डाइसेकेराइड में चेंज करता है। और ये जो माल्टोज है ग्लूकोज के दो अणु से बनता है। तो यह प्रथम पाचन यही कहलाता है। और इस पाचन को हमने क्या नाम दिया? इस पाचन को हम बोलते हैं बोलस। तो मुख में पचा हुआ भोजन क्या कहलाता है? बोलस कहलाता है। इस बात का विशेष आप ध्यान देंगे, प्रश्न आ चुका है लोक सेवा आयोग में। मुख में, मुख के अंदर पचा भोजन क्या कहलाता है? तो बोलस कहलाता है। अब यदि हम आगे बात करें इसके बाद की, लार के बाद की, तो दोस्तों लार के बाद क्या होता है? यहां देखिए आपका ये ग्रसनी है। ग्रसनी क्या करती है? ग्रसनी को हम बोलते हैं फेरिंग्स। ग्रसनी यानी कि फेरिंग्स है ये। और फेरिंग्स का कार्य होता है भोजन को मुख गुहा से अमाशय, मुख गुहा से ग्रासनली में पहुंचाना। फेरिंग्स का कार्य क्या होता है? यह तीन प्रकार की होती है, नेसोफेरिंग्स और दोस्तों ओरोफेरिंग्स और लैरिंगोफेरिंग्स, तीन प्रकार की होती है। तो फेरिंग्स का कार्य क्या होता है? भोजन को, यहां देखिए ये जो हिस्सा है इसे हम कहते हैं ग्रास नली, इसे हम कहते हैं ग्रास नली। तो ग्रसनी का कार्य होता है भोजन को यहां मुख गुहा से ग्रास नली में पहुंचाना। और देखिए यहीं पर नासिका के पास एक छोटा सा वाल्व रहता है, इस वाल्व को हमने नाम दिया है ओयूला। इसे हम काकलक कहते हैं, अर्थात ओयूला कहते हैं। ये ओयूला अर्थात काकलक वह भाग होता है जो भोजन जो भोजन और पानी को नासिका के बाहर आने से रोकता है। यानी जैसे ही भोजन और जल नासिका से बाहर निकलते हैं, ये ओयूला नासिका को बंद कर देता है, नोजल कैविटी को बंद कर देता है। अब देखिए इसके बाद हम बात कर रहे हैं ग्रासनली की। तो फ्रेंड्स इस बात का विशेष ध्यान देंगे, जो ग्रासनली होती है इसमें एक वाल्व होता है, इसमें एक्चुअली दो वाल्व होता है। एक वाल्व होता है यहाँ आगे की ओर, ठीक है ना, एक वाल्व होता है नीचे की ओर, एक अंदर की ओर होता है, और एक वाल्व यहाँ आगे भी होता है और एक वाल्व यहाँ भी होता है। देखिए जो आपकी ग्रासनली है इसका जो पहला वाल्व होता है इसको हम कहते हैं क्रोकोफेरिंजियल। जो पहला वाल्व है इस वाल्व को हम कहते हैं क्रोकोफेरिंजियल।
क्रोकोफेरिंजियल वह वाल्व है, फेरिंजियल को क्रोकोफेरिंजियल वह वाल्व वाल्व है जो देखिए, क्योंकि देखिए यहां से क्या होता है, यही कंठ रहता है और कंठ से यही निकलता है श्वास नली। जो ये क्रोकोफेरिंजियल वाल्व होता है इसको बोलते हैं क्रोकोफेरिंजियल स्फिंक्टर। इसका नाम क्या है? क्रोकोफेरिंजियल स्फिंक्टर। तो यह ऐसा भाग होता है जो वायु को ग्रासनली में आने से रोकता है। तो क्रोकोफेरिंजियल स्फिंक्टर वह भाग होता है जो वायु को श्वास नली से ग्रास नली में आने से रोक देता है। और इसी का एक भाग और होता है ओइसोफेरिंजियल, ओइसियो ओइसोफेरिंजियल। देखिए यही का एक भाग और होता है, यहां जो बना होता है इसको हम कहते हैं ओइसोफेरिंजियल स्फिंक्टर। तो ओइसोफेरिंजियल स्फिंक्टर यह ऐसा भाग होता है जो अग्ना, जो अमाशयी रस को, जो अमाशय ही अमाशयी रस को ग्रासनली में आने से रोक देता है। ठीक है, तो ध्यान रहे दोनों का अलग अलग कार्य होता है। अब यदि हम बात करें अमाशय की, तो जहां पर यह ग्रासनली खत्म होती है, और एक बात ध्यान देना, ग्रासनली में किसी भी प्रकार के भोजन का कोई पाचन नहीं होता। ग्रासनली वह भाग है जो भोजन को यह ग्रसनी से लेकर के आमाशय में पहुंचाने का कार्य करती है। अगर हम बात करें दोस्तों इस आमाशय की, तो आमाशय जो होता है ये पाचन तंत्र का सबसे चौड़ा भाग है। आमाशय यानी स्टमक पाचन तंत्र का सबसे चौड़ा भाग है। स्टमक क्या होता है? पाचन तंत्र का सबसे चौड़ा भाग होता है। और ध्यान रहे, स्टमक जैसे ही शुरू होता है यहीं पर एक वाल्व होता है, और इस वाल्व का नाम क्या है फ्रेंड्स? इस वाल्व को हम कहते हैं कार्डियक वाल्व। इसे हम कहते हैं कार्डियक वाल्व। ठीक, ध्यान देना, कार्डियक वाल्व होता है ये। और जहां ये अमाशय, देखिए अब ये कार्डियक वाल्व क्या करता है? कार्डियक वाल्व बिल्कुल सामने की ओर होता है जहां पर ग्रासनली खत्म होती है और अमाशय शुरू होता है। ये कार्डियक वाल्व अमाशय में पचे वजन को वापस ग्रासनली में आने से रोक देता है। अगर मैं बात करूं आमाशय की, तो आमाशय में बहुत सारे भाग होते हैं जिन पर चर्चा करनी बहुत आवश्यक है। तो जो हमारा आमाशय होता है वो बिल्कुल इस प्रकार का होता है, कुछ ऐसे बना होता है, ऐसे बना होता है। फ्रेंड्स यहां देखिए, यहां होता है कार्डियक वाल्व, ठीक है ना, यहां होता है कार्डियक वाल्व। तो ये हो गया आपका कार्डियक वाल्व। ये बिल्कुल जहां पर ग्रासनली खत्म होती है, आमाशय शुरू होता है, वहां होता है। और सबसे लास्ट में क्या होता है, यहां होता है पाइलोरिक वाल्व। दोनों वाल्व का अपना अपना अलग अलग महत्व है। तो एक है कार्डियक वाल्व और एक क्या है, एक है पाइलोरिक वाल्व। इन दोनों का अलग अलग कार्य है। देखिए कार्डियक वाल्व क्या करता है, आमाशय में पचे भोजन को ग्रास नली में वापस जाने से रोक देता है। और यही देखिए जो आमाशय का पार्श्व हिस्सा होता है उस हिस्से को दोस्तों हम कहते हैं फंडस, इसे हम कहते हैं फंडस। और देखिए फंडस में क्या होता है, फंडस में एक विशेष प्रकार की कोशिकाएं होती हैं। फंडस की उस विशेष प्रकार की कोशिकाओं को हम क्या कहते हैं, पैरिएटल सेल कहते हैं। और उन्हीं पैरिएटल सेल में एक ग्रंथि होती है जिसका नाम है गैस्ट्रिक ग्लैंड, यानी कि जठर ग्रंथि। ठीक, वो कहाँ होती है, इसी फंडस के पास जो पैरिएटल सेल होती है वही होती है गैस्ट्रिक ग्लैंड अर्थात जठर ग्रंथि, जो कि आमाशय का हिस्सा है। और सबसे पहली बात आप जान लीजिए कि आमाशय की तीन परतें होती हैं। ठीक है दोस्तों, आमाशय क्या होता है, आमाशय की तीन परतें होती हैं, जिसमें जो सबसे आखिरी वाली परत होती है, सबसे शुरू में क्या होती है, सबसे शुरू में होती है सिरोसा। आमाशय की सबसे पहली लेयर को हम क्या कहते हैं, सिरोसा कहते हैं। तो ये सबसे बाहर क्या है, सिरोसा है। और फ्रेंड्स उसके बाद क्या होता है, उसके बाद एक ऐसी लेयर होती है जो बीच में होती है और उसको हम कहते हैं सब म्यूकोसा। बीच में होती है सब म्यूकोसा और सबसे आखिरी जो लेयर होती है वह होती है म्यूकोसा। ये देखिए जो लेयर होती है इनकी रचनाएं अलग प्रकार की होती हैं। जो बीच वाली होती है वो क्या होती है, वो लॉन्गिट्यूडनल दोस्तों होती है, ठीक है ना, लॉन्गिट्यूडनल होती है और ऑब्लिक होती है, लचीली होती है। और उसी ग्रंथि से क्या होता है, उसी भाग से जठर रस का स्राव होता है। तो देखिए अब सिरोसा, म्यूकोसा और सब म्यूकोसा, ये ऐसी ग्रंथियां, ऐसे भाग होते हैं जो लगातार क्या होते हैं, बदलते रहते हैं। ठीक है ना, लगातार जो उसकी परतें होती हैं बदलती रहती हैं। इसलिए इस आमाशय में मांस का पाचन होता है, भोजन का पाचन होता है और आमाशय का पाचन नहीं हो पाता। यानी भाई मांस इसमें पचता है लेकिन यह भी मांस है तो यह क्यों नहीं पचता है, क्योंकि इसकी तीन परतें होती हैं, सिरोसा, सब म्यूकोसा और म्यूकोसा, और ये तीनों परतें लगातार बदलती रहती है। अब देखिए मैं बात करूं अगर आमाशय की, तो दोस्तों आमाशय में क्या होता है, आमाशय में होता है गैस्ट्रिक ग्लैंड और वहां होता है गैस्ट्रिक जूस। गैस्ट्रिक जूस में बहुत सारे एंजाइम होते हैं। देखिए जो गैस्ट्रिक जूस होता है, गैस्ट्रिक जूस में जल लगभग सत्तानवे परसेंट होता है, जिसको हम कहते हैं जठर रस। तो जठर रस होता है और जठर रस में दोस्तों क्या होता है, गैस्ट्रिक जूस होता है। इसका पीएच मान लगभग 1.5 के अप्रॉक्सीमेटली होता है और यहां से निकलता है HCl अर्थात हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। तो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल लगभग 0.5 परसेंट की मात्रा में होता है जठर रस में। और ये HCl वह भाग है जो हड्डियों को गलाता है, भोजन को सड़ने से रोकता है। विशेष ध्यान दीजिएगा, यह वह भाग है भोजन को सड़ने से रोकता है, हड्डियों को गलाता है। और यही HCl भोजन को अम्लीय बनाता है, भोजन को चिकना बनाता है। और एक विशेष ध्यान दीजिएगा, हमारे आमाशय में जो जठर रस होता है उसमें क्या होता है, उसमें होता है पेप्सिनोजेन। दुर्भाग्य यह है कि जो पेप्सिनोजेन होता है, यह पेप्सिनोजेन निष्क्रिय होता है। तो फ्रेंड्स, यही हाइड्रोक्लोरिक अम्ल निष्क्रिय पेप्सिनोजेन को पेप्सिन में बदल देती है। ध्यान देना, यही HCl हाइड्रोक्लोरिक अम्ल क्या करता है, निष्क्रिय पेप्सिनोजेन को पेप्सिन में बदलता है और उसके बाद पेप्सिन प्रोटीन का पाचन प्रारंभ करती है। तो सबसे पहले प्रोटीन का पाचन हमारे आमाशय से ही शुरू होता है। जब पेप्सिनोजेन, जब पेप्सिन हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की उपस्थिति में प्रोटीन को पचा करके पेप्टोन और पॉलीपेप्टाइड में चेंज करती है, तो यही प्रोटीन का पहला पाचन शुरू होता है। अब यदि बात करें और सारे, देखिए, अब देखिए अगर मैं बात करूं कि कैसे कार्य करती है पेप्सिन, तो फ्रेंड ध्यान दीजिएगा कि जब प्रोटीन प्लस पेप्सिन, जब प्रोटीन प्लस पेप्सिन दोनों मिलते हैं तो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की उपस्थिति में यह प्रोटीन क्या होता है, यह प्रोटीन पेप्टोन में बदलता है, पेप्टोन प्लस पॉलीपेप्टाइड, ठीक है, पेप्टोन प्लस पॉलीपेप्टाइड में बदल जाता है। तो यही क्या होता है, प्रोटीन का पहला पाचन कहाँ शुरू होता है, आमाशय में। जब पेप्सिन क्या करता है, जब पेप्सिन एंजाइम हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की उपस्थिति में इस प्रोटीन को सरल प्रोटीन पेप्टोन और पॉलीपेप्टाइड में चेंज कर देती है। अब देखिए इसके बाद बात करें कि यहां से और कौन से भाग निकलते हैं, यहां से और कौन सा एंजाइम निकलता है, तो यहां से निकलता है रेनिन एंजाइम, और यह ऐसा एंजाइम है जो दुग्ध प्रोटीन को, जो दुग्ध प्रोटीन को अर्थात रेनिन को दोस्तों क्या करता है, अर्थात जो इसमें होता है केसीन, दूध में होता है केसीन प्रोटीन, तो यही रेनिन एंजाइम केसीन प्रोटीन को पैराकेसिन में बदलता है, अर्थात यहीं से क्या होता है, दूध दही बन जाता है और आसानी से पच जाता है। तो ध्यान रहे, रेनिन एंजाइम वह एंजाइम है जो आठ वर्ष के बच्चों में निकलता है, केवल आठ वर्ष के बच्चों में ही निकल पाता है, उसके बाद नहीं निकल पाता। और देखिए हमारे इसी भाग में, इसी अग्नाशयी रस में क्या होता है दोस्तों, इसी अग्नाशयी रस में एक लाइपेज होता है, और लाइपेज वह एंजाइम है तो क्या करता है, वसा को, लाइपेज वसा को ट्राइग्लिसराइड में क्या करता है, ट्राइग्लिसराइड में बदलता है, और यहीं से क्या होता है, वसा का भी पाचन शुरू होता है।
ठीक, जब लाइपेज एंजाइम वसा को ट्राइग्लिसराइड में चेंज कर देती है, यहीं से वसा पचना शुरू होती है। तो हमने देखा अभी इसके पहले गैस्ट्रिक जूस के बारे में, अब हम बात कर लेते हैं आमाशय के अगले भाग के बारे में। यहां देखिए, जहां आमाशय खत्म होता है वहीं से छोटी आंत शुरू होती है, यानी यहां से क्या शुरू है, छोटी आंत शुरू है। तो दोस्तों जहां से आमाशय खत्म हो रहा है वहां से छोटी आंत शुरू होती है और छोटी आंत के ही द्वार पर एक वाल्व होता है, इसको क्या कहते हैं, पाइलोरिक वाल्व। पाइलोरिक वाल्व क्या करता है, आमाशय में पचे हुए भोजन को छोटी आंत में जाने देता है, लेकिन छोटी आंत से पचे भोजन को आमाशय में जाने से रोक देता है। और यह कार्य किसका होता है, यह कार्य होता है पाइलोरिक वाल्व का। ध्यान देना, यह कार्य किसका होता है, यह कार्य होता है पाइलोरिक वाल्व का। अब हम आगे बढ़ते हैं। अब हम आगे बढ़ेंगे तो आगे देखेंगे पहले लीवर के बारे में, फिर अग्नाशय के बारे में, फिर हम जाएंगे छोटी आंत के बारे में। तो पहले मैं बात करता हूं यकृत की। दोस्तों यकृत को ही हम क्या कहते हैं, यकृत या जिगर, या इसे कहते हैं कलेजा, या इसे ही कहते हैं लीवर। तो इसके बहुत सारे नाम हैं, यकृत, जिगर, कलेजा, लीवर, इसके बहुत सारे नाम हैं। और यकृत का जो वजन होता है लगभग डेढ़ से दो किलोग्राम का होता है। यकृत लाल रंग का होता है। और सबसे बड़ी बात यह है कि यकृत क्या करता है, भोजन के साथ हमारे शरीर में आने वाले हानिकारक विषैले पदार्थों का नाश करने के लिए एंटीटॉक्सिन का उत्सर्जन करता है। ठीक, और देखिए जो हमारा यकृत होता है वो अनावश्यक अमीनो अम्ल को यूरिया और अमोनिया में कन्वर्ट करके रक्त के थ्रू हमारे उत्सर्जी अंग अर्थात किडनी में भेज करके मूत्र के रूप में बाहर कर देता है। और दोस्तों यकृत वह भाग है जहां से प्रोथ्रोम्बिन, थ्रोम्बोप्लास्टिन और हिपैरिन एंजाइम का स्राव होता है। और heparin enzyme, sorry heparin protein वह प्रोटीन है जो शरीर के अंदर रक्त को जमने से रोकती है, और थ्रोम्बोप्लास्टिन, प्रोथ्रोम्बिन ये सब ऐसे एंजाइम है जो रक्त को जमाने में सहायता करते हैं। हमारे यकृत में ही कुछ कार्बोहाइड्रेट का निर्माण भी होता है, जैसे आवश्यकता पड़ने पर हमारा यकृत प्रोटीन को कार्ब प्रोटीन को क्या करता है, कार्बोहाइड्रेट में, और कार्बोहाइड्रेट को वसा में परिवर्तित करता है। यानी आवश्यकता पड़ने पर कार्बोहाइड्रेट को वसा में और प्रोटीन को कार्बोहाइड्रेट में कन्वर्ट करने का कार्य भी यकृत ही करता है। और सबसे बड़ी बात, हमारे यकृत में ग्लाइकोजन का संचय होता है और जब हम भोजन नहीं कर पाते, फास्ट रहते हैं, उपवास रहते हैं, तो ये ग्लाइकोजन ग्लूकोज में बदलता है और ऊर्जा प्रदान करता है। यदि हम आगे बात करें तो दोस्तों, हमारा यकृत से जुड़ा हुआ एक अंग होता है जिसका नाम प्लीहा है, और प्लीहा को हम स्प्लीन कहते हैं। प्लीहा को हम क्या बोलते हैं? प्लीहा को हम स्प्लीन कहते हैं, या इसी को क्या कहते हैं? तिल कहते हैं, तिल्ली कहते हैं, ठीक है ना। इसी को हम कहते हैं तिल या तिल्ली कहते हैं। तो देखिए, प्लीहा वह भाग है, ठीक है ना, जिसमें हमारा यकृत, प्लीहा में ही हमारा यकृत आरबीसी को संचित करता है, इसीलिए हम प्लीहा को रक्त बैंक अर्थात ब्लड बैंक भी कहते हैं। और ध्यान रहे, प्लीहा में ही आरबीसी का विनाश होता है। प्लीहा के अंदर क्या होता है? आरबीसी नष्ट होता है, इसलिए प्लीहा को हम आरबीसी का कब्रस्तान भी कहते हैं। दोस्तों, इस बात को आप विशेष ध्यान दीजिएगा। देखिए, जो हमारा यकृत है, इन सब कार्यों के अतिरिक्त एंटीबॉडीज का निर्माण करता है, ठीक, और हमारा यकृत एंटीटॉक्सिन का निर्माण करता है, और इसके अतिरिक्त वसा, प्रोटीन, कार्बोज, इन सब का चयापचय करने में सहायक है। तो यकृत के बहुत सारे कार्य होते हैं, और इसका एक महत्वपूर्ण कार्य और होता है पित्तरस का स्राव करना। जो पित्तरस होता है उसका स्राव कहाँ से होता है? पित्तरस का स्राव होता है यकृत से। ध्यान दीजिएगा, कहाँ से निकलता है? यकृत से। और पित्तरस पित्ताशय में संचित रहता है। पित्तरस क्या होता है? पित्ताशय में संचित रहता है। और पित्तरस दो प्रकार का होता है। पित्तरस के दो प्रकार होते हैं, एक होता है बिलरुबिन और एक होता है बिलवर्डिन। तो एक होता है बिलरुबिन, एक होता है बिलरुबिन और एक होता है बिलवर्डिन। तो बिलरुबिन और बिलवर्डिन दो प्रकार के पित्तरस होते हैं, जैसा कि मैंने यहां पर लिख दिया है। जो पीले रंग का है वो बिलरुबिन है, और जो हरे रंग का वो क्या है? बिलवर्डिन है। जो पीला पित्तरस होता है अर्थात जो बिलरुबिन होता है ये पीले रंग का होता है, और बिलरुबिन के बढ़ने से हमारे शरीर में आरबीसी की मात्रा घट जाती है, जिससे हमारा शरीर का जो अंग होता है वो पीला पड़ जाता है। तो इसे हम कहते हैं पीलिया रोग हो गया है। और बिलरुबिन क्या करता है? हमारे मल को रंग प्रदान करता है। यह पित्तरस का कार्य होता है। बहुत बार परीक्षाओं में प्रश्न आया है कि पित्तरस कहाँ से निकलता है, तो पित्तरस निकलता है यकृत से। कहाँ संचित रहता है? पित्ताशय में। देखिए ये क्या है भाग, इस भाग को हम कहते हैं पित्ताशय, अर्थात इसे हम कहते हैं गाल ब्लेडर। और ये क्या है? यह है यकृत, अर्थात यह है लीवर। तो बाइल निकलता है लीवर से और संचित कहाँ रहता है? ये रहता संचित आपके पित्ताशय में, गाल ब्लैडर में। उसके बाद हेप्टिक डक्ट के थ्रू क्या होता है, यह कहाँ पहुंचता है? छोटी आंत में पहुंच जाता है। और जो पित्तरस होता है उसका पीएच मान लगभग 6.8 से 7.3 के बीच रहता है।
और दोस्तों एक बात ध्यान दीजिएगा आप लोग, जो पित्तरस हमारा होता है उसका कार्य होता है वसा का पायसीकरण करना, यानी इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट। फैट का इमल्सिफिकेशन पित्तरस ही करता है। तो अगर प्रश्न ऐसा बने कि शरीर में बनने वाले विषैले पदार्थों का नाश कौन करता है, तो यकृत। अगर प्रश्न बने हिपैरिन प्रोटीन का स्राव कौन करता है, यकृत। अगर प्रश्न बने एंटीबॉडी का निर्माण कौन करता है, तो यकृत। अगर प्रश्न बने कि थ्रोम्बोप्लास्टिन, प्रोथ्रोम्बिन आदि विटामिनों का उत्सर्जन कौन करता है, तो यकृत। यूरिया, अमोनिया आदि को उत्सर्जित कौन करता है, तो यकृत। पित्तरस का स्राव कौन करता है, यकृत। ग्लाइकोजन का भंडार कहाँ होता है, यकृत में। प्रोटीन को कार्बोहाइड्रेट में, कार्बोहाइड्रेट को वसा में कौन चेंज करता है, तो यकृत। तो यकृत के बहुत सारे कार्य दोस्तों होते हैं। और इसके बाद देखिए जो हमारा अगला अंग है, अगले अंग को हम क्या कहते हैं, अगले भाग को हम कहते हैं अग्नाशय। और ध्यान दीजिएगा, अग्नाशय के दो नाम हैं। इस, इसको हम पैंक्रियाज कहते हैं, इसे हम पैंक्रियाज भी कहते हैं, और अग्नाशय को हम क्लोम भी कहते हैं, ठीक। और सबसे बड़ी बात यह है कि जो हमारा लीवर है ये सबसे बड़ी ग्रंथि है बॉडी की। सबसे बड़ी ग्रंथि क्या है, यकृत है। और दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि क्या है, ये हमारा पैंक्रियाज है, हमारा अग्नाशय है। और अग्नाशय को हम कहते हैं मिश्रित ग्रंथि। क्यों कहते हैं? क्योंकि यहां से एक एंजाइम निकलता है और यहीं से हार्मोन भी निकलता है। यहीं से क्या होता है, एंजाइम भी निकलता है और यहीं से हार्मोन भी निकलता है। और जो एंजाइम निकलता है वो क्या होता है, ट्रिप्सिन एंजाइम। और हार्मोन कौन सा होता है यहाँ दोस्तों, यहाँ हार्मोन जो होता है वह आपका होता है इंसुलिन। इंसुलिन। देखिए ट्रिप्सिन एंजाइम के अतिरिक्त एमाइलेज भी होता है, जिसका स्राव पैंक्रियाज से होता है। एमाइलेज, स्टीएप्सिस और भी एंजाइम होते हैं, तो आगे चर्चाएं मैं आपसे करता रहूंगा। अभी मैं केवल अंगों के बारे में चर्चा आपसे कर रहा हूं। इसके बाद जो अगला लेक्चर आएगा वो पाचक ग्रंथियों का ही होगा। तो पैंक्रियाज को हम मिश्रित ग्रंथि कहते हैं और यह शरीर की सबसे दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि है। यह एंजाइम मुख्य रूप से निकलता है ट्रिप्सिन, और हार्मोन क्या होता है, इंसुलिन। अगर मैं बात करूं ट्रिप्सिन की, तो ध्यान देना, ट्रिप्सिन वह एंजाइम है जो प्रोटीन का पूर्ण पाचन करता है। और अगर मैं बात करूं इंसुलिन हार्मोन की, तो इसका बड़ा ही महत्व है। इंसुलिन वह हार्मोन है जिसकी खोज सबसे पहले बैटिंग और बेस्ट ने की थी। यह भी एक महत्वपूर्ण प्रश्न है, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन दोस्तों नहीं है, यह फैक्चुअल क्वेश्चन है कि खोज किसने की है, तो बैटिंग और बेस्ट ने की है। और ध्यान रहे, इंसुलिन में जस्ता नामक तत्व होता है। यह यूपीपीएससी अपने परीक्षा में प्रश्न पूछ चुका है कि इंसुलिन में कौन तत्व होता है, तो जस्ता होता है। और ध्यान देना, इंसुलिन अगर कम हो जाए तब भी समस्या, बढ़ जाए तब भी समस्या। देखिए एक्चुअली क्या होता है, इंसुलिन का कार्य होता है कि शरीर में ग्लूकोज की मात्रा को नियंत्रित करना, जो हमारे ब्लड में ग्लूकोज है उसको कंट्रोल करना। अगर इंसुलिन बढ़ जाता है तो ग्लूकोज की मात्रा कम हो जाती है, और ग्लूकोज की मात्रा कम होने से हाइपोग्लाइसीमिया, क्या होता है? हाइपोग्लाइसीमिया होता है। ग्लूकोज की मात्रा घट जाने से क्या होता है? हाइपोग्लाइसीमिया। जब भाई इंसुलिन बढ़ेगा, ग्लासीमिया, अगर हमारे शरीर में क्या होगा, ग्लूकोज बढ़ेगा तो ग्लूकोज, अगर इंसुलिन बढ़ेगा तो ग्लूकोज घटेगा, और जब ग्लूकोज घटेगा तो हाइपोग्लाइसीमिया होगा। और यदि मान लीजिए अगर इंसुलिन घट जाए, है ना, अगर ऐसा हो जाए इंसुलिन घट जाए तो ग्लूकोज क्या होगा, बढ़ जाएगा। यानी इंसुलिन के घटने से ग्लूकोज बढ़ेगा और इंसुलिन के बढ़ने से ग्लूकोज घटेगा। जब ग्लूकोज घटेगा तो हाइपोग्लाइसीमिया होगा, और जब ग्लूकोज बढ़ेगा तो डायबिटीज होगा, अर्थात मधुमेह होगा। तो मधुमेह कैसे होता है? इंसुलिन की कमी से। जब इंसुलिन कम होगा तो ग्लूकोज की मात्रा बढ़ेगी, क्योंकि यह इंसुलिन ग्लूकोज को कन्वर्ट नहीं कर पाएगा, ठीक है ना, इसको ग्लाइकोजन बदल नहीं पाएगा, तो ऐसी प्रॉब्लम होती है। देखिए अब यहाँ स्टीएप्सिस एंजाइम निकलता है, यहीं से एमाइलेज एंजाइम निकलता है, तो हम चर्चा करेंगे उस पर आपसे आगे जब पढ़ाएंगे आपको पाचक ग्रंथियों के बारे में विशेष तब। देखिए आप देखिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। इसके बाद हम बात करेंगे छोटी आंत के विषय में। देखिए छोटी आंत जो होती है वो कहाँ शुरू होती है? यहां से। छोटी आंत जो पहला भाग होता है उसे हम कहते हैं ग्रहणी, अर्थात उसे हम कहते हैं ड्यूडेनम। तो पहला भाग क्या होता है? ड्यूडेनम। दूसरा भाग होता है इसका जिसे हम कहते हैं मध्यांत्र, इसे हम कहते हैं जेजेनम। और तीसरा भाग इसका होता है इसे हम कहते हैं इलियम। तो छोटी आंत के तीन भाग होते हैं और छोटी आंत की जो लंबाई है लगभग कितनी होती है? स्मॉल इंटेस्टाइन, छोटी आंत, छोटी आंत की जो लंबाई होती है लगभग छह मीटर के आसपास होती है। और यह आहार नाल का सबसे लंबा भाग है। यह क्या है? आहार नाल का सबसे लंबा भाग है। लंबाई कितनी होती है? लगभग सिक्स पॉइंट टेन मीटर के आसपास लंबाई इसकी होती है। तो अगर हम बात करें इसके सब भागों की तो ध्यान देना, जो ये ग्रहणी वाला पार्ट है, जो ये वाला भाग है, जो यहां से भाग आया हुआ है, देखिए जो ग्रहणी वाला पार्ट है दोस्तों वो होता क्या है? सी के आकार का होता है। तो ग्रहणी में भोजन का सबसे अधिक पाचन होता है, क्योंकि इस पित्त, यहाँ जो यकृत है यहां से आता है पित्तरस, और अग्नाशय से निकलता है अग्नाशयी रस, आमाशय से आता है आमाशयी रस। जब तीनों रस मिलते हैं आकर के तो कहाँ मिलते हैं? छोटी आंत के ग्रहणी में मिलते हैं और पाचन क्रिया को उत्तेजित कर देते हैं। तो सबसे अधिक पाचन कहाँ होता है? इसी ग्रहणी में होता है। और इसी ग्रहणी के अंदर दोस्तों सुक्रेज, ठीक है ना, या माल्टेज, बहुत प्रकार के एंजाइम होते हैं जो अंतिम रूप से पाचन क्रिया को संपन्न करते हैं। तो यदि प्रश्न ऐसा बन जाए कि सबसे अधिक पाचन कहाँ होता है, तो आप बता सकते हैं छोटी आंत में। यदि ऑप्शन में छोटी आंत में ग्रहणी दिया हुआ तो ग्रहणी यानी ड्यूडेनम को बता सकते हैं, ठीक है। और ड्यूडेनम को हम पक्वाशय भी कहते हैं, इस बात का विशेष ध्यान दीजिए, क्योंकि देखिए यूपीपीएससी अपने प्रश्नों को अधिकतर हिंदी में पूछती है, तो पक्वाशय अगर आ जाए आंसर, आंसर आपका, तो छोटी आंत के जो भाग होते हैं, पहला भाग ग्रहणी को ही पक्वाशय भी कहते हैं और ग्रहणी को ही हम ड्यूडेनम कहते हैं। अगर हम बात करें मध्य आंत्र की अर्थात जेजेनम की, तो आप ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स, जेजेनम ऐसा भाग है जो बिल्कुल मध्य में होता है और जेजेनम में क्या होता है, जेजेनम में अंगुली नुमा संरचनाएं ऐसे निकली होती हैं, ठीक है ना, और इनको हम कहते हैं विलाई। क्या बोलते हैं इनको? इनको हम कहते हैं विलाई। तो विलाई क्या होती है? अंगुली नुमा संरचनाएं होती हैं, इनको विलाई कहते हैं। और विलाई का कार्य क्या होता है कि आमाशय में और छोटी आंत में पचे हुए भोजन को, भोजन में उपस्थित अणुओं को अवशोषित कर लेना। और अवशोषण का मतलब ये होता है कि भोजन में जो भी प्रोटीन, अमीनो अम्ल या ग्लिसरॉल या ग्लूकोज है, वह रुधिर के माध्यम से हमारी कोशिकाओं में जब पहुंच जाता है तो उसको हम कहते हैं अवशोषण। और यह अवशोषण की क्रिया छोटी आंत के जेजेनम में होता है विलाई के द्वारा। तो विलाई वह अंग है जो क्या करता है, भोजन के अणुओं को, प्रोटीन को, विटामिन को, कार्बोहाइड्रेट को, इन सबको अवशोषित करता है, ठीक है ना। अब देखिए ये जो छोटी आंत का ये भाग जेजेनम हो गया, इसके बाद छोटी आंत का एक भाग और होता है इलियम। और इलियम वह भाग है जो बड़ी आंत और छोटी आंत के बिल्कुल मिलन बिंदु पर होता है। तो अगर मैं बात करूं इलियम की, तो इलियम के पास ही एक अपेंडिक्स है, ठीक, क्या है? अपेंडिक्स है। तो दोस्तों अपेंडिक्स क्या है, जरा इसके बारे में जान लें हम लोग कि अपेंडिक्स क्या है, ठीक है। देखिए चर्चा करेंगे आप आपसे अपेंडिक्स पर कि अपेंडिक्स क्या होता है। देखिए ये होता है अपेंडिक्स। जब हम केवल शाकाहारी थे, तो जब मानव केवल शाकाहारी प्रवृत्ति का था, तो घास फूस में क्या था? सेलुलोज। यानी घास फूस में, यानी पेड़ पौधों में क्या था? सेलुलोज। तो जब मनुष्य केवल हर्बीवोरस था, शाकाहारी था, तो इस सेलुलोज अर्थात घास फूस के पाचन में, इस सेलुलोज के पाचन में इस अपेंडिक्स का प्रमुख योगदान था। लेकिन जब से मनुष्य सर्वाहारी हो गया अर्थात मांस भी खाने लगा, तब से इस अपेंडिक्स का पाचन क्रिया में कोई योगदान नहीं है, क्योंकि वर्तमान में हम इसका पाचन नहीं कर पाते। हमारे अंदर सेलुलेंस एंजाइम के अभाव में हम सेलुलोज का पाचन नहीं कर पाते हैं। तो जब हम केवल घास फूस खाते थे तो सेलुलोज के पाचन के लिए अपेंडिक्स था, लेकिन अब ऐसा नहीं है। तो अब ये क्या है, एक अवशेषी अंग है, अर्थात वह अंग जिसका शरीर में कोई कार्य नहीं होता है। होता यह है कि जब हम भोजन अधिक मात्रा में करते हैं और हमारा भोजन पच नहीं पाता, और जब भोजन हमारा छोटी आंत से बड़ी आंत में ट्रांसफर होता है, तो अगर भोजन पच नहीं पाता तो भोजन के जो अणु होते हैं वो अपेंडिक्स पर क्या होता है, चिपक जाते हैं। और जब भोजन के अणु इस अपेंडिक्स पर चिपकते हैं तो क्या होता है, वे भोजन के अणु सड़ते हैं। क्या होता है, सड़ते हैं। और जब भोजन के अणु सड़ते हैं तो पूरा अपेंडिक्स क्या होती है, सड़ती है। और जब अपेंडिक्स पूरा सड़ती है तो अपेंडिक्स में क्या होता है दोस्तों, पूरे पेट में दर्द होता है, पूरे पेट में दर्द होगा, वोमिटिंग होगी, पाचन क्रिया आपकी बिल्कुल रुक सी जाएगी। और अगर सही समय रहते हुए इसको सर्जरी के थ्रू अलग नहीं कराया गया, निकलवाया नहीं गया, तो इसी में ये ब्लास्ट कर जाएगी। और इसके ब्लास्ट करने से क्या होता है कि व्यक्ति को बचाने के लिए फिर कोई भी डॉक्टर, कोई मेडिकल साइंस कार्य नहीं कर पाएगा। ठीक है ना। अब देखिए, अब ये तो हो गया छोटी आंत और आपका अपेंडिक्स के बारे में। और यदि मैं बात करूं आगे, आगे क्या है, आगे बड़ी आंत का भाग है। आगे क्या है, बड़ी आंत। देखिए जो बड़ी आंत होती है वो छोटी आंत से क्या होती है, मोटी होती है, लेकिन छोटी आंत से छोटी होती है। जहां छोटी आंत की लंबाई लगभग 6 मीटर के आसपास थी, वही बड़ी आंत जो होती है एक लगभग 1.5 से 2 मीटर के आसपास होती है। तो इसकी लेंथ स्मॉल इंटेस्टाइन से कम होती है। इसमें भी कई भाग होते हैं। जैसे पहला भाग क्या है, पहला भाग इसका होता है सीकम। सो फ्रेंड्स, जो फर्स्ट पार्ट इसका क्या है, सीकम। दूसरा भाग इसका क्या होता है, कोलोन। और इसका तीसरा भाग क्या होता है, रेक्टम। ठीक है, इसका तीसरा भाग क्या होता है, रेक्टम। तो अगर मैं बात करूं सीकम की, तो सीकम वह भाग है जिसमें छोटे-छोटे सहजीवी एंजाइम होते हैं जिनका नाम है इस्चेरिचिया कोलाई। तो यह प्रश्न कई बार आ चुका है परीक्षाओं में, इस्चेरिचिया कोलाई। तो इस्चेरिचिया कोलाई वह एंजाइम होते हैं जो कहाँ होते हैं, जो सीकम में होते हैं। यह सहजीवी जीवाणु है, अर्थात लाभ देते भी हैं, लाभ लेते भी हैं। यह जीवाणु क्या करता है, हमारी आंतों में रह करके पाचन क्रिया में सहायता करता है और हमारी आंतों से अपना भोजन प्राप्त कर लेता है। और दोस्तों यदि मैं आगे बात करूं तो सीकम के बाद कौन सा भाग है, कोलोन है।
कोलोन काफी लंबा होता है और क्लोनो, कोलोन वह भाग है जहां पर जल और दवाइयों का अवशोषण होता है। कोलोन में क्या होता है, जल और दवाइयों का अवशोषण होता है। और एक विशेष भाग कोलोन ही वह भाग है जहां से पचे हुए भोजन में उपस्थित यानी फूड स्टफ्स में प्रेजेंट वाटर वाला पार्ट यानी जल वाला भाग और ठोस भाग दोनों अलग होते हैं। तो इसी कोलोन में क्या होता है, इसी कोलोन में जल और ठोस भाग क्या होते हैं, अलग हो जाते हैं। और उसके बाद जो जल भाग होता है वो मूत्र के थ्रू बाहर निकलता है दोस्तों, और जो ठोस भाग होता है वो इसी रेक्टम में, इसको हम कहते हैं मलाशय, तो रेक्टम में क्या होता है, इकट्ठा होता है। ठोस भाग इस मलाशय में इकट्ठा होता है और मल द्वार से बाहर निकल जाता है। तो यह थी हमारी संपूर्ण पाचन क्रिया। और पाचन तंत्र में सबसे लंबा भाग हमने क्या पढ़ा, जिसका नाम था आ, आपका आहार नाल, एलिमेंट्री कैनाल। दोस्तों ये मुख गुहा से लेकर के कहाँ तक आपके जो है मलद्वार तक होता है, एनस तक होता है। अब कुछ ऐसे प्रश्न है जिस प्रश्नों पर आपको जो है यहाँ मैं बता नहीं पाया हूं, जरा उस पर भी एक बार गौर कर लिया जाए कि कौन-कौन से भाग हैं। देखिए सबसे पहली बात, ऐसा भोजन जो मुख में पचता है, तो दोस्तों मुख में पचे भोजन को हम क्या कहते हैं, बोलस कहते हैं। और ध्यान देना, हमारी लार में लाइसोजाइम एंजाइम होता है जो भोजन में उपस्थित जीवाणुओं का नाश करता है। तो मुख में पचे भोजन को क्या कहते हैं, बोलस कहते हैं। और आमाशय में पचा भोजन क्या कहलाता है, काइम कहलाता है। और आंत में पचा भोजन क्या कहलाता है, काइल कहलाता है। इन तीनों बातों का ध्यान देंगे, बोलस क्या है, काइम क्या है और काइल क्या है, ठीक है ना। और इसके बाद अगर मैं बात करूं कि मल में पीला रंग क्यों होता है और हरा रंग क्यों होता है, तो बिलरुबिन और बिलवर्डिन से, और तीन चीजें, तीन रसायन, इंडोल, क्रिसोल और स्टेटाल, ठीक है ना। इंडोल, क्रिसोल और स्टेटॉल, ये कुल तीन रसायन ऐसे होते हैं, इन्हीं रसायनों के कारण मल में क्या होता है, गंध होती है। मल में गंध क्यों आती है, तो इन तीन रसायनों के कारण आती है। और अगर ऐसा प्रश्न बनता है कि प्रोटीन का पाचन कहाँ शुरू होता है, तो आमाशय से। और ऐसा प्रश्न बनता है कि कार्बोहाइड्रेट का पाचन कहाँ शुरू होता है, तो मुख गुहा से। वसा का पाचन आमाशय से शुरू होता है, ठीक है। यह कुछ भाग थे पाचन तंत्र के, जहां मैंने आपको कुछ बताया है। और अभी हमने पाचन तंत्र में केवल पार्ट वन पढ़ा है, केवल पाचक अंगों के बारे में डिस्कशन आपसे डिस्कस किया है। तो पाचक अंग के बाद पाचक ग्रंथियां आएंगी, इसके बाद हम लोग पाचक ग्रंथियों को इत्मीनान से पढ़ेंगे, क्योंकि वहां से क्वेश्चंस अधिक मात्रा में आते हैं यूपीपीएससी की परीक्षा में। दोस्तों आज हमने पाचन तंत्र से संबंधित सब पार्ट को पढ़ा। पाचन तंत्र में हमने पाचक अंगों के भी विषय में विस्तृत अध्ययन किया। इसके अतिरिक्त जो भी बात होगी आपसे अगले पार्ट में होगी, क्योंकि अगले पार्ट में मैं आपको पढ़ाऊंगा पाचक ग्रंथियों के बारे में, डाइजेस्टिव ग्लैंड के बारे में, जहां पर मैं चर्चा करूंगा आप लोगों से सलाइवरी ग्लैंड के बारे में। और सलाइवरी ग्लैंड के अतिरिक्त हम पढ़ेंगे गैस्ट्रिक ग्लैंड्स के बारे में, गैस्ट्रिक ग्लैंड्स, लीवर या फिर पैंक्रियाज के विषय में हम आपसे विस्तृत अध्ययन डिस्कशन करेंगे। और सबसे बड़ी बात, खंड शिक्षा अधिकारी में आपको ऐसे ही दोस्तों क्लास के लिए क्या करना है, आप सभी को एंट्री BEO लिख करके, ठीक, तो खंड शिक्षा अधिकारी में सारी क्लास हमारी आपको पाने के लिए एंट्री BEO लिख करके इस दिए गए नंबर 8382955694 इस नंबर पर आपको BEO से संबंधित, BEO में रजिस्ट्रेशन या एडमिशन संबंधित किसी भी प्रक्रिया के लिए आपको इस नंबर पर कॉल करना है। और कॉल करने के बाद एडमिशन की प्रक्रिया, रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया या जो भी प्रक्रियाएं इसमें है वो सारी जानकारी आपको इस नंबर से प्राप्त हो जाएगी। तो एक बार पुनः दोस्तों आपको BEO में एडमिशन के लिए इस नंबर पर संपर्क करना होगा। इस नंबर पर संपर्क करने के बाद आपको ऐसे ही क्लास अवेलेबल होगी। इसको, इसकी बारे में जानकारी के लिए, एडमिशन की प्रक्रिया के लिए इस नंबर पर आप संपर्क जरूर करें। दोस्तों तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।